दोस्तों मैं जतिंदर टैकॉं से बोड़ा हूं दोस्तों यह है कूल पैट का कूल 3 प्लस स्मार्टफोन जो की अभी अभी इंडिया की मार्किट में लॉंच हुआ है तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं इसकी अन्बॉक्सिंग करने जा रहा हूं पूरा यह सील पैक है ज इसमें और जा तक बात करें दोस्तों इसकी और फीक्टर की 5.71 इंच का एच्टी प्लस डिस्प्लेय है और ड्यू ड्रॉप इसका स्क्रीन है जो कि मैंने अभी आपको दिखाया कि छोटा सा नौच है इसमें और यह मीडिया टैक हीलियो ए 22 प्रोसेसर के ऊपर चलता है 13 मे के लिए दोस्तों आपको 8 मेगा पिक्सल का कैमरा दिया गया है और इसमें आपको फेस अनलॉक और फिंगर पिट सेंसर दिया गया है 3000 mAh की बैटरी दी गई है और एंड्रॉइड 9.0 पाई की ऊपर चलता है तो दोस्तों अब आप देख लेते हैं कि यह फोन देखने में कै इसा है और इसके बॉक्स में आपको फोन के लावा क्या-क्या मिलेगा अब मैं दोस्तों इसको इस बॉक्स को खोलने जा रहा हूं तो दोस्तों जब आप इस बॉक्स को खोलेंगे तो आपको सबसे उपर दोस्तों यह फोन मिलेगा यह देखिए और इसके लावा दोस्तों तो यह आपको एक box मिलेगा, अब इसमें देख लेते हैं कि इस box में क्या क्या चीजे दी गई है, यह तो दोस्तों आपका यह charging cable है, यह एक adapter है और यह SIM ejector है, तो यह चीजें दोस्तों आपको मिलेगी, इसके अलावा documentation होगा left and side पर, यह देख लेते हैं दोस्तों, यह cover भी है इसमें, यह documentation है, यह screen का cover है, और यह दोस्तों इसमें back cover दिया गया है, तो यह सब चीजें दोस्तों आपको इस phone के साथ मिलेंगी, और आप देख लेते हैं दोस्तों कि फोन दिखने में कैसा है, तो यह दोस्तों काफी shining इसका back दिया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे है यह दोस्तों दो color में आता है, ocean blue जो की मेरे हाथ में है और एक आपको shining black color में भी यह phone मिलेगा, अब दोस्तों इस phone को मैं boot कर लेता हूँ और दिखा देता हूँ आपको कि यह phone देखने में कैसा है और इसका और design के बारे में मैं next portion में आप से बात करूंगा दोस्तों, तो द इसका काफी shining गया, gradient design इसका दिया गया है, और पर एक चीज़ का आपको ध्यान दखना पड़ेगा कि इसमें आपके fingerprints पढ़ने के chances बहुत जादा है, तो जो इस phone के साथ दोस्तों, जो back cover है, मैं suggest करूंगा कि वो आप लगा कर इसको use करें, बाकी दोस्तों, काफी light weight phone है, 135 grams का इसका weight है, पीछे दोस्तों fingerprint sensor दिया गया है, और ये दोस्तों 13 megapixel का camera है with LED flash, ये cool pad की branding दी गई है इसमें, और नीचे दोस्तों इसमें USB charging port दिया गया है, speaker grill है, left hand side पे दोस्तों power button है, volume rockers है, और right hand side पे sorry, और left hand side पे दोस्तों SIM slot दिया गया है, dual SIM slot है इसमें, और जहां त ये ऊपर है, दोस्तों 3.5M audio jack है, और ये दोस्तों इसका जो display है, ये काफी दोस्तों मेरे को bright लग रहा है, हलाकि मैंने अभी अभी इसको boot किया है, लेकिन मैं बहुत जल्दी इसका आपके सामने दोस्तों review लेकर आऊंगा, और जहां तक बात करें दोस्तों इस phone के और features की तो दोस्तों ये जो phone है, ये दो variants में आता है, एक तो दोस्तों आपको मिलेगा 2GB RAM with 16GB of storage, ये दोस्तों जो particular model मेरे हाथ में है, ये 3GB RAM है, जो दूसरा variant है 3GB RAM plus 32GB of internal storage, जिसको कि आप further extend कर सकते हैं up to 128GB via microSD card, और जो दोस्तों डिस्पले की resolution है, वो 720 by 1520 है, और इसका aspect ratio है, और दोस्तों जहां तक बात करें इसके price की, तो जो 2GB RAM का जो variant है, दोस्तों इसकी price रखी गई है 5999, और जो 3GB RAM का variant है, दोस्तों इसकी price रखी गई है 6499, और दोस्तों अब ये देखना पड़ेगा कि ये जो price company मांग रही है, क्या ये justify करती है, जो इसमें features दिये गए है, ज देखना पड़ेगा कि face unlock feature कैसे काम करता है, तो दोस्तों बहुत जल्दी मैं इसका दोस्तों review आपके सामने लेकर आऊंगा, तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे video channel को subscribe कर सकते हैं, और आप मेरा blog भी पढ़ सकते हैं, जिसका आमेटेक्वाम.com, thank you very much and bye.